तो अभी कुछ महौल ऐसा मेरा सीन हो गया है इसकी गाड़ी में दो की गड़ा है यह वाले गाड़ी में इसको मैं सोच रहा हूं दिखवा देते हैं क्योंकि 80 किलोमेटर जाना है बहुत दूर है तो अभी दिखाने के चलते हैं गाउ में हूँ मैं अभी यह गाउ और तलाब है बुलसीडी का तो अभी गाड़ी को दिखाएंगे उसके बाद में चलेंगे थोड़ा धिरे-धिरे क्योंकि पंचर डिक्स लेना थोड़ा दिक्कत है और स्कूटी में अखेला हूं मैं भाई अभी नहां आवा हा रहा था तरहा में तो मैं सुचा बात आथ कर लोगे अच्छी से चाहेंगे करके तो आपको दिखा ले तो हम पंचर कहां पर हुआ है यह एक है यह दूसरा है और तो पता नहीं अभी फिलाल चेक कराने चलते हैं पंचर उसके बाद बताते हैं तो गाड़ी के रेडी हो गया है गाड़ी को पंचर में बनवा लिया था और अभी यह हाटी और पुरवा से अला रोड में जा रहा हुँ मैं और इधर पेरिया रहे है यह मेरा गाम वाला रोड है तो अभी निकल गया है हम लोग अभी नौबज रहा है फिलाल सब की हो गया अभी निकलते हैं और सिधा मिलेंगे आपको करतला में करतला में सब्सक्राइबर है मेरा और दोस्त भी है तो सब्सक्राइबर है और दोस्त भी है तो उससे मिलते हुए जाएंगे हम लोग मैं मतलब मिलते हुँ जाओंगा यह दिदिक गाड़ी है और अभी सिधा चलते है टाइब बीना टाइम वेश करें पाने भी गिर जाएगा इसका अगरा से मैं रेंकोट पहल लिया हूँ अभी तो यह जो रोड देखर हो यह रायगाड वाला रोड है और अभी फूल करवाल यहां 407 किलमेटर चल गया गाड़ी और इधर पेरियर है यह वाला जो मेरे गहों जाते है कुरबा वाला रोड है तो हम लोग हाटी होते हुए नहीं जाएंगे करतला करतला से रामपूर और रामपूर से होते हुए मैं रामपूर होते हुए जाओंगा हाटी होते हुए थोड़ा सा धूर पड़ जाते है गुमाओ तो वहां का भी रोड सही है यहां का दोनों को सही है तो मैं रामपूर होते हुए जाओंगा अभी पानी गिर रह तो मैं भी कैमरा अंदर कर देता ह तो यहां पर अभी तेज बारिस हो रहा है तो मैं रेंड कोट और यह सब अपना जुगाड कर रहा था तो यह जो रेंड कोट का जो निचला हिस्सर रहता है और उपर का हिस्सर रहता है तो उसको मैं पुरा पैक कर दियूंँ अच्छे से अर अभी मैं करकोमा में हूँ तो कॉरकोमा इंटरी कर रहा है यह देखा उद दर अंदर से और यह है कुरुआ वाला रोड और यह रायगड जाने वाला रोड तो मैं जा रहा हो कंसिया кон Prix और यहां से हर ःटी हर नी गुमाओ दार पड़ता है इसकारे से मैं हाटी वाले रोड को छोड़ दूँगा और मैं करतला होते हुए रामपूर होते हुए खणती है जाओंगा तो अभी पानी गिरा तो ज्यादा वीडियो नहीं बनाऊंगा क्यूंकि और दीरे दीरे चलते हैं और लंबा सफार है तो अभी टायर तो ठीट है पंचार हो गया था पंचार ने कील गड़ा था दो ठोक इसने तेंच का एक एक इंच का तो उसको निकलवाया है और निकलवाया है और फिर इसमें लगवाया है हम गाडी में तो उसको अच्छे से बनावाया है और चलते हैं अभी आगे इसको बना पहाड में फुरा फॉग फॉग है और यह मेरा स्कूटी है अभी डिग्गी में डालकर रहा है तो बंद करना भूल गया हूँ इधर देखो पूरा फॉग फॉग है पूरा पहाड है यह और मैं जा रहा हूं खड़सियां में तीदी कि यहां तो अकेले हूं और देखो मस्त आजारा है इधर एक नमबर सीन अच्छा लग रहा है घूम करके वैसे भी जो जो शेक नाट रच्रम बाई बेब आ रहा शिट अल्यू भेए ले लिए लिए लाइस तेंक इन अबाव यू आयं इतिड़ा इकंवी उताव यूज पर रह पीज़ा तो अभी जस्त हम लोग निकले हैं अभी बज गया होगा लगभग मैं इस अब देखने के लिए ना रुख जाता हो थोड़ा सा नजारा अच्छा रहता है तो तो मैं रुख गया था बस ये जो नजारा दिख रहे हैं ये जो फॉग है पहाड के उपर धुआ उठ रहा है दो टो जिобы hy的 हम हो जाता है तो निकलता है तो वह सब है तो ये सब नजारा देखने के लिए फ्टा सा अनुभाव करने के लिए मैं रुख गया यहां पे कैसा लगता है फील जो बोलते हैं प्रकृती तो वही सब जो भी तो अभी इस करण से मैं रोक नहीं पाए अपने आपको तो रुकना पड़ा अच्छा दिख रहाता करके तो फोटो मैं खीच रहा था मस्त तो अब आगे चलके आप और आपको दिखाते हैं कि कैसा नाजार है वैसे वीडियो तो मैं रोड का नहीं बना पाऊंगा बहुत क्योंकि लंबा सफर है कहीं कहीं पर दिखाऊंगा तो अभी मैं करतला जो है पहुचने वाला हूं बस ठीक है तो आते रहता है यहां पर तो हम अभी जाएंगे जरे जरे तो और कुछ नहीं चलते हैं सीदह तो यह जो रोड देख रहा है यह जाएगा हाटी और मैं इधर से राइट कर जाओंगा तो मैं उसी के लिए रुका था आपको बताने के लिए कि यह रस्ते से हम जाएंगे वैसे कर गे तो मैं करतला पहुंच गया हूं यह करतला है तो नेन दोड़ा है राइगर और इधर जाएंगे तो कुर्बा तो मैं जो मैं रस्ते से आँ उस रस्ते से कभी मत जाना देगे क्योंकि वह जो है गाओं का रस्ता है वह सौटकट मारा मैं इस कारण से थोड़ा दिक्कत हो गया और जल्दी पहुंचाता है वैसे जल्दी है वह रोड तेकिन अभी जो परसात का सी ठीक तो यह हमारी स्कूटी है अभी कर्दला में है अभी हमको एक घंटा से टेड़ घंटा और लगेगा लगाले तेरी मर्दी तो यह जो है मेरे सब्सक्राइबर है जन तो यह इसका नाम गजेन है तो यह ही पर बुलाएं समर को तो यह गाओं जो है बहुत मतलब हम लोग गजेन का है इससे मिलते मिलते हैं थोड़ा उसके बाद में सीधा चलते हैं खड़सिया अब क्या हो गे रहे तो फिर अभी चलते हैं और चैवाई पीते हैं फिर चलेंगे तो गजेंद्र भाई है अभी मैं निकल रहा हूं जेस्ट फोटो टे शेर करते हैं अपर हम लोग ले रहा था मैं ले रहा था और ज्यादा मोबाइल में बैटरी बैटरी नहीं है हमारे पास ज्यादा लिक्कत है तो मैं सीधा आपको खड़सिया में दीघर जाके ही मैं वीडियो पर बनाऊंगा ठीक है और अभी है हम लोग जगा में हां से 40-50 किलो मेंटर और जाना है और फिर आगे चल के बता तो हम लोग राइगड एरिया में आ गया है अभी राइगड के एरिया में तो यह जो बिछे में लोको बोड देख रहे हो यह जो बोड लगा है उसके उस पार कुर्बा है और इस पार जो है राइगड है तो मैं अभी राइगड में इंटरी हो गया ह तो हम रुके थे वहाँ पर अब यहां पर आगे पानी गिर रहा है तो मैं रेन को टूता पहना ही हूं और यहां से लगभग तो और लगभग 30 किलोमेटर 30 किलोमेटर 35 किलोमेटर के असका घर है तो चलते हैं और धिरे lettuce जाएंगे और यहis scout है और समान मैं पगिक़ करके रखा हूं अब भी करकर रख सकते हो देखो किस तरह से मैं पैक करके रखा हूं इसे पुरा रेंड कोट से पैक करके रखा हूं और यह है गाड़ी वाड़ी जाते रहता ही दर तो बस इसी यही बताने के लिए मैं रुग्या थे यहां पर तो यह आगी का जो सीन है भी दिखाएंगे भी कुछ देर में आपको और यह जो है पीछे देखो यहां पर इस तो अब यागे चलते सिधा है आगे इस प्रफिय फुख डिख जो फ़लिए अब डाव और के जो प्रुख तो आगे चलते सीधा गों इसका ब्स नहीं जाने इस तेन अबड़े मैं रखनारर्य के इज़ाँ थे डोद लेकाशने के ल If you're not here, giving me something I can hold on to Baby, please don't leave Give me life, I need you Hold me close, I want to Shut all the world down, just you and me पानी गिरी रहा था और मैं पहुंच लगबाग 12 बज़े के आध पस घर दिर दिर यहा रहा रहा है कि जादा ही केज हो गयाता करते फिर मैं जल्दी जल्दी कर क्या ही गया वीडियो नहीं बना पयाउती खरण वहां भी तमें अच्छा सिम रहता है कुलिया रहता है दो पुलिया है वहां पर वहां पना नोडियो बनानी कोशिद कर रहा था पर नहीं बना पाया तो पानी कुछ इस तरह गिर रहा था थी कि देखरों कुछ जमा जम पानी गिर रहा है तो अभी मैं रूम में हूं जीजा के नहीं बीबी के नहीं हूं अभी तरह चाय बैस किते ह कुछी मैं सो गया था भी युखंग को देखा बाहर में मौसम ऐसा हाल है इसका रम से मैं आपको दिखाना चालता है अब इसकी लाल शाय कोई इसके बाद अधर बड़े पसंद आज़ा प्लीज लाइक शेयर और सिस्क्राइब ज़िए ज़िए मेरे चैनल को जब देखाऊ द करा दिस बाते है कि बाई शेखे अ हो फी जब एमसaina करे दो डूस बाहर बाहरा चालता है